आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे Yes Bank स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में देखेंगे तो जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन रहा था वो कंसोलिडेट रहा था, ना डाउन ना अप, जहां पे ओपन हुई वहीं पे क्लोजिंग रही थी। और हमने कहा भी कि 17 का प्राइस एक मेजर रेजिस्टेंस है और इसको ब्रेकआउट करता है तो व्यू काफ़ी बुलिश है। यहाँ देखेंगे इस स्टॉक में तो हमने देखा कि को फाउंडर राणा कपूर को बेल ग्रांटेड किया गया है, जिसको लेकर के बहुत ज़्यादा क्वेरी था कि सर इसको बेल ग्रांटेड कर दिया गया है तो इसका क्या इंपैक्ट होगा। तो राणा कपूर के किसी भी केस से और किसी भी न्यूज़ से इस स्टॉक पे कुछ भी अंतर नहीं आने वाला है, वो आपने देखा। इसके साथ ही इस समय देखेंगे तो जो मैं यहाँ पे आगे दिखाऊं आपको, आइनॉक्स ग्रीन एनर्जी सर्विस के अंदर कंपनी ने जो ये Yes Bank है इसने अपना जो स्टेक था 23.07 लाख शेयर को एवरेज प्राइस ऑफ 61 पे बेचे हैं। और ओवरऑल देखें तो इस समय कंपनी के बैड डेट्स नहीं बनते दिखेंगे, क्योंकि कंपनी एग्रेसिवली जो भी कार्य करते हुए दिख रही। इस समय हमने पीएनबी में वही देखा, यूटीआई के अंदर डाइवेस्टमेंट करा जिसके बाद ट्रेंड कंटिन्यू दिखा। तो अगेन सेम न्यूज आपने देखा कि Yes Bank ने आइनॉक्स ग्रीन एनर्जी के अंदर डाइवेस्टमेंट करा। जब भी कोई डिजायर्ड प्रॉफिट परसेंटेज हो जाता है तो कंपनी को डाइवेस्ट करना चाहिए, जिससे कि ग्रोथ बना रहता है और एनपीए और बैड डेट्स की कुछ संभावनाएं नहीं होती है। इस समय स्टॉक में डिलीवरी 50% तक की दिख रही है। लोअर डिलीवरी देखेंगे तो 28-30% तक के लोअर साइड के डिलीवरी हैं। व्यू काफ़ी बुलिश है। टेक्निकली तो आउट परफॉर्म इसने करा है, मंथली और वीकली टाइम फ्रेम में थोड़ा बहुत देखें तो वीक लग रहा है। और यहाँ मैं इसके चार्ट को दिखाऊं तो जब तक ये 18 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं करता है, वन साइडेड वाला जो ट्रेंड आपने देखा था 13 से 17 तक का, वो ट्रेंड दिखना मुश्किल है। यहाँ अगेन स्टॉक थोड़ा बहुत कंसोलिडेट हो सकता है। इस चार्ट को थोड़ा ब्रीफली देखें तो ये जो पैटर्न है राउंडिंग पैटर्न का टारगेट 32 प्लस आ रहा है, लेकिन इसके लिए 18 के ऊपर के ब्रेकआउट क्लोजिंग का वेट करेंगे।